हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको एट्थ चैप्टर माँ कह एक कहानी के प्रश्न उत्तर समझा रही हूँ। आपको मेरे चैनल पर आपकी बुक के दूसरे चैप्टर के वीडियो भी मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। अभ्यास का सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, राहुल के पिताजी कहाँ भ्रमण करते थे, कब? तो इसका आंसर देखिए, राहुल के पिताजी सुबह के समय बगीचे में भ्रमण करते थे। सेकंड क्वेश्चन देखिए, आखेटक ने राहुल के पिताजी से क्या मांगा? आखेटक मतलब शिकारी। तो इसका आंसर देखिए, आखेटक ने राहुल के पिताजी से अपना पक्षी मांगा जिसका शिकार उसने किया था। थर्ड क्वेश्चन देखिए, उपवन की शोभा कैसी थी? उपवन मतलब बगीचा, गार्डन। तो इसका आंसर देखिए, उपवन में अलग अलग रंगों वाले फूल खिले थे, उन फूलों पर ओस की बूंदें चमक रही थी। ओस की बूंदें मतलब ड्यू। हवा के हल्के झोंकों से जब वे बूंदें एक दूसरे से मिलती थी तो उनमें लहर सी उत्पन्न हो जाती थी। फूलों की सुगंध सारे उपवन में फैली हुई थी। पेड़ों पर बैठे पक्षी कलकल स्वर में गा रहे थे। इस प्रकार सुबह के समय उपवन की शोभा अत्यंत सुंदर थी। अत्यंत का मतलब होता है बहुत ज़्यादा। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, माँ से कहानी सुनकर पुत्र ने क्या निर्णय सुनाया? तो इसका आंसर देखिए, माँ से कहानी सुनकर पुत्र को पक्षी के प्रति सहानुभूति, सहानुभूति मतलब सिंपैथी उत्पन्न हुई। उसने कहा कि यदि कोई किसी निर्दोष को मारे, निर्दोष मतलब इनोसेंट, जिसने कोई गलती नहीं की हो, किसी निर्दोष को मारे तो दूसरा उसे क्यों ना बचाए। न्याय में दया की भावना होनी चाहिए, इसीलिए बचाने वाला हमेशा मारने वाले से बड़ा होता है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, प्रस्तुत कथा काव्य का संक्षेप में सार लिखिए। ये जो कविता है इसका आपको सार लिखना है। तो इसका उत्तर देखिए, राजकुमार सिद्धार्थ तप करने के लिए घर छोड़कर वन में चले गए थे। उनकी पत्नी का नाम यशोधरा था और राहुल उनका पुत्र था। एक दिन नन्हे राहुल ने माँ से कहानी सुनाने का आग्रह किया, मतलब रिक्वेस्ट की। तब यशोधरा ने उसे सिद्धार्थ के बचपन की एक घटना सुनाई। एक सुबह सिद्धार्थ बगीचे में टहल रहे थे, मतलब घूम रहे थे। अचानक बाण बाण से घायल एक हंस उनके पास आकर गिरा। सिद्धार्थ ने उसे उठा लिया। ज़रूरी उपचार कर उन्होंने हंस को बचा लिया। थोड़ी देर में हंस को घायल करने वाला शिकारी वहां पहुंचा। उसने राजकुमार सिद्धार्थ से अपना शिकार मांगा। सिद्धार्थ ने उसे हंस देने से साफ इनकार कर दिया, मतलब मना कर दिया। आगे देखो, शिकारी बोला, यह हंस मेरे बाण से घायल हुआ है, इसीलिए यह मेरा है। सिद्धार्थ ने कहा, मैंने इसे बचाया है, इसीलिए इस हंस पर मेरा अधिकार है। अधिकार मतलब राइट।
दोनों में हंस को लेकर विवाद छिड़ गया। अंत में मामला न्यायालय में पहुंचा। यशोधरा ने राहुल को इतनी कहानी सुनाकर राहुल से कहा, अब तू बता कि घायल हंस पर किसका अधिकार होना चाहिए। राहुल ने कहा, इस मामले में न्याय दया के पक्ष में होना चाहिए, मतलब दया के फेवर में होना चाहिए। जिसने घायल हंस को बचाया उसी को हंस मिलना चाहिए, क्योंकि बचाने वाला मारने वाले से बड़ा होता है। माँ ने बेटे की प्रशंसा करते हुए कहा, तूने कहानी सुनी ही नहीं, उस पर विचार भी किया, तुझसे ऐसे ही न्याय की अपेक्षा थी। और जो सेकंड बिट है नेक्स्ट, रेखांकित शब्दों शब्दों के वचन बदलकर वाक्यों को दोबारा लिखिए। इसमें क्या करना है, जितने भी सेंटेंस दिए गए हैं उनमें कुछ शब्दों पर, कुछ वर्ड्स पर अंडरलाइन है। जैसे कि पहला सेंटेंस है, लड़कों सॉरी लड़ लड़की ने नई सलवार पहनी है। तो इसमें जितने भी अंडरलाइन वर्ड्स हैं उनको आपको बहुवचन में चेंज करना है और सेंटेंस को फिर रीराइट करना है। जैसे कि लड़की ने नई सलवार पहनी है, तो लड़की का बहुवचन यहाँ पे लड़कियों हो जाएगा, सलवार का सलवारें हो जाएगा और सेंटेंस को दोबारा भी लिखना है। तो इसका उत्तर देख लीजिए अब, लड़कियों ने नई सलवारें पहनी हैं, अध्यापकों ने छात्रों को कहानियाँ सुनाई, प्रधानमंत्री ने अपने मंत्रियों से देश की समस्याओं पर बातचीत की। इन पत्रिकाओं में जो कविताएं छपी है वे बहुत मनोरंजक है। लू चलने के कारण लताएं सूख गई है। अब स्वाध्याय का फर्स्ट बिट देखिए कि काव्य पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। इसमें क्या करना है, जो कविता की लाइन है जैसे कि वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, तो इसका आपको मीनिंग लिखना है। ये कविता की लाइनों का मीनिंग लिखना है, भावार्थ लिखना है। तो इसका उत्तर देख लीजिए, बगीचे में तरह तरह के रंगों वाले फूल खिले थे, उन पर ओस की बूंदें चमक रही थी, हवा के हल्के हल्के झोंकों से फूल खिल हिल रहे थे, उन पर ओस का पानी लहराता था। पूरा बगीचा मन को मदहोश कर रहा था और लहराता हुआ पानी मानो उस मन पर प्रेम की हल्की हल्की वर्षा कर रहा हो। राहुल ने पूछा, क्या उन पर पानी लहराता था? हाँ हाँ माँ, मुझे यही कहानी सुननी है। अब सेकंड देखिए, सेकंड में भी वैसा ही करना है, जो कविता की जो लाइन दी गई है उसका आपको भावार्थ लिखना है। तो उसका उत्तर देख लीजिए, राहुल अपनी माँ से कहानी सुनाने की जिद करता है। माँ उसकी जिद के चलते उसे कहानी सुनाती है। माँ कहती है कि तू तो बड़ा हठी है मेरे प्यारे सम्मान रूपी पुत्र, तो सुन तुझे कहानी सुनाती हूँ। एक दिन सुबह तेरे पिता बगीचे में घूम रहे थे। उस समय वातावरण में मनपसंद खुशबू फैली हुई थी। वहाँ मनपसंद खुशबू खूब फैली हुई थी। हाँ माँ, यही कहानी सुनाओ।
अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बिट में एक चित्र दिया गया है, ठीक है, और दो लाइनें दी गई है कविता की। तो चित्र के आधार पे आपको कविता की लाइनों को पूरा करना है। तो देखिए, माँ मुझको भी पौधा दे दे, मैं भी वृक्ष लगाऊंगा, नन्हे नन्हे हाथों से मिट्टी का कर चुकाऊंगा, पानी व खाद डालकर धरा का मान बढ़ाऊंगा, हर क्षेत्र से रक्षा करके अपना कर्तव्य निभाऊंगा। नेक्स्ट बिट देखिए, एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है? बीरबल ने क्या कहा होगा, सोचकर कहानी को आगे बताइए। तो इसका उत्तर देख लीजिए, बीरबल ने कहा होगा कि हे शहंशाह, इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली तो ईश्वर ही है, क्योंकि जब भी हमें कोई परेशानी होती है तो हम ईश्वर के आगे ही, ईश्वर के आगे हाथ फैलाते हैं। ईश्वर ही सबकी रक्षा करते हैं और प्राणों की रक्षा करते हैं। इस दुनिया के बड़े से बड़ा धनवान सत्ताधारी व्यक्ति भी ईश्वर के आगे शीश झुकाता है। बीरबल की बातें सुनकर शहंशाह अकबर ने भी स्वीकृति दी। नेक्स्ट बिट देखिए, अगर पाठशाला के सामने, पाठशाला मतलब स्कूल के सामने दुर्घटना हुई हो तो आप क्या करोगे? दुर्घटना मतलब एक्सीडेंट। तो इसका आंसर देख लीजिए, अगर हमारी पाठशाला के सामने कोई दुर्घटना हुई तो मैं तुरंत पहुंचकर दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को स्कूल में लाऊंगा। प्राथमिक चिकित्सा पेटी, फर्स्ट एड बॉक्स में से दवा और मरहम पट्टी से उसका उपचार करूंगा, मतलब ट्रीटमेंट करूंगा। यदि चोट अधिक गंभीर हुई तो मैं शिक्षकों के साथ मिलकर पास के अस्पताल लेकर जाऊंगा। अस्पताल मतलब हॉस्पिटल। आशा करती हूँ कि आपको सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।